तो नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में 20 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं दोस्तों जो हिंदी के शिक्षण विधियों के लिए अति महत्वपूर्ण हैं, जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो चलते हैं दोस्तों बिना देरी किए, तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। तो बढ़ते हैं, तत्काल पृष्ठ पोषण दिया जाता है तो अभिकर्मित अनुदेशन में दोस्तों। तत्काल यानी कि हाथीवात, यानी कि अभी के अभी जो पोषण दिया जाता है, कौन सी विधि है? शिक्षण विधि अभिकर्मित अनुदेशन में दोस्तों। तो दोस्तों आप रेखीय अभिकर्मित है ना, इन विधियों को अच्छे से देखिए। ये शिक्षा में नवाचार है क्योंकि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन अवश्य ट्रेंड करता है दोस्तों। आप इन विधियों को अवश्य एक बार अच्छे से देख लें और इनके जो वैज्ञानिक नाम हैं जिन्होंने इसका प्रतिपादन किया है उनको ज़रूर देख लें दोस्तों। आगे बढ़ते हैं कि रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन को कहते हैं तो आरोही, आरोही यानी चढ़ते हुए, है ना। रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन विधि है जो उसको क्या बोलते हैं, आरोही, है ना। यानी आरोही तरह से ये चलती है, बच्चों को मतलब शिक्षा देने के लिए पोषण देती है। आगे बढ़ते हैं, दल शिक्षण में शिक्षण का कार्य कौन सी विधि से किया जाता है? तो व्याख्यान विधि से। दोस्तों जो व्याख्यान सबसे पुरानी विधि भी है और इसमें शिक्षक व्याख्यान करता है और बच्चे ध्यान से सुनते हैं, दृष्टि से धैर्यपूर्वक, है ना, उसी को बोलते हैं व्याख्यान विधि, है ना। तो टीम टीचिंग जो है शिक्षण कार्य में कौन सी विधि से किया जाता है? व्याख्यान विधि से दोस्तों। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगर नए हो ना तो चैनल को आप अवश्य सब्सक्राइब करें क्योंकि हर कंटेंट आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा दोस्तों। यह चैनल आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। आगे बढ़ते हैं कि बालक मानचित्र बनाकर विषय वस्तु को स्पष्ट करता है, ये व्यवहारगत परिवर्तन किसका है? कौशल का। किसका है दोस्तों? क्योंकि कोई भी बालक हुआ कक्षा में वो चित्र बनाएगा या डायग्राम बनाएगा तो वो कौन सी पद्धति में आएगा? कौशल पद्धति में, है ना। तो आप जानते हो कौशल में कौन कौन सी चीज़ें आती है, उसको भी आप ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं कि करिकुलम शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो करिकुलम आप जानते हो लैटिन भाषा से हुई है, है ना। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं कि श्यामपट्ट पर प्रकरण लिखा जाना चाहिए, तो श्यामपट्ट में ऊपर से रेखांकित करके, यानी कि आप किसी भी टॉपिक को पढ़ाने जाते हो तो ऊपर लिखा जाता है रेखांकित करके, है ना। तो इस तरह ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं कि मनोक्रियात्मक पक्ष का संबंध होता है, यानी कि मानसिक क्रियाओं से, ज्ञानात्मक क्रिया से और बौद्धिक क्रिया से, ठीक है दोस्तों। तो मानसिक, ज्ञानात्मक, बौद्धिक, ध्यान रखना, मनोक्रियात्मक पक्ष। आगे बढ़ते हैं कि भाषा प्रयोगशाला विधि में उपकरणों की संख्या होती है तो तीन, ठीक है दोस्तों। जो भाषा प्रयोगशाला है श्रव्य दृश्य, है ना, तो उसमें उपकरणों की संख्या कितनी होती है? तीन। आगे बढ़ते हैं दोस्तों कि डोल्टन पद्धति के जनक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हेलन पार्कहर्स्ट, है ना, ध्यान होना चाहिए डोल्टन पद्धति के जनक। दोस्तों ये शिक्षण विद्या विज्ञान में भी काम आएगी, सामाजिक विज्ञान में काम आएगी, हिंदी में विशेषकर काम आएगी। तो आप अवश्य पूरी वीडियो को अच्छे से धैर्यपूर्वक देखें। चलते हैं, स्वतंत्र वातावरण में अध्ययन करवाया जाता है। तो स्वतंत्र खुले वातावरण में किसका? बाल उद्यान का, यानी कि एक गार्डन होता है जिसमें छोटे बच्चे है ना है और पेड़ पौधे भी है, खेल वगैरह वगैरह है, खेलने की चीज़ें। तो स्वतंत्र वातावरण में अध्ययन करवाया जाता है बाल उद्यान पद्धति का। आगे बढ़ते हैं कि उच्च कक्षाओं में वाचन की सबसे अच्छी विधि क्या है, यानी कि जो कक्षा तीसरी से ऊपर की जो कक्षाएँ हैं उसमें बालक मौन वाचन करके आराम से अच्छे से पढ़ सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि हस्तलिपि का खराब होना अधूरी पढ़ाई की निशानी है। ये किसने कहा? महात्मा गांधी ने। ध्यान रखना कि अगर जिसकी हस्तलिपि खराब है यानी कि वो क्या है, अधूरी पढ़ाई की निशानी है। किसने कहा? वेरी इंपॉर्टेंट तथ्य है दोस्तों, महात्मा गांधी जी ने कहा था ये। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं कि साइलेंट रीडिंग किसकी रचना है? तो ब्रायन की। साइलेंट यानी कि साइलेंट जानते हो आप, चुप रह के पढ़ना है ना, तो साइलेंट स्टडी या रीडिंग किसकी रचना है? ब्रायन की। आगे बढ़ते हैं कि शिष्टाचार विरुद्ध किसे कह सकते हैं? वाचनालय में जोर से पत्र पढ़ना, यानी कि जैसे कि मान लो गाड़ी लेके आप हॉर्न से जा रहे हो तो कोई भी सरकारी कार्यालय है तो वहाँ भी गलत बात है ना, तो शिष्टाचार विरुद्ध वाचनालय में जो जोर से पत्र पढ़ते हैं बच्चे उसको शिष्टाचार विरुद्ध कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं कि एक उत्तम पुस्तक शिक्षकों की शिक्षक होती है, ये किसका कथन है? डगलस का। यानी कि कोई पुस्तक है, पुस्तक चैप्टर रीट में नया जुड़ा है पाठ्य पुस्तक, तो उसको अच्छे से देखें और इसका जो कथन है ये डगलस ने कहा कि एक उत्तम पुस्तक शिक्षकों की एक शिक्षक होती है। ठीक है, उत्तम यानी अच्छी। आगे बढ़ते हैं कि बच्चों को कहानी सुनाने का प्रमुख उद्देश्य क्या है, यानी कि छोटे बच्चे या बड़े बच्चे कोई भी हो तो कहानी सुनाते हैं तो उसमें किसकी भावना जुड़ी रहती है? आदर्श और चरित्र की। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उच्चारण का अभ्यास कब कराया जाता है? अनुकरण वाचन के बाद। यानी कि उच्चारण का जो अभ्यास है तो कोई भी बालक को अनुकरण कराया जाता है पहले, यानी कि साथ साथ कक्षा में शिक्षक बोल रहे हैं और बच्चे भी साथ साथ उसके पीछे उनके पीछे बोल रहे हैं। तो उच्चारण का अभ्यास कब कराया जाता है? अनुकरण के वाचन के बाद। ठीक है दोस्तों, तो ये ज़रूर ध्यान रखना, हिंदी का क्वेश्चन है ये। भाषा पुस्त भाषा शिक्षक शिक्षण यंत्र विधि में पाठ भरा जाता है। भाषा शिक्षण यंत्र विधि में तो पुस्तक में भरा जाता है। आगे बढ़ते हैं कि अनुलेख का अर्थ है लिखावट के, यानी कि इसका अर्थ क्या है? पीछे लिखना। अनुलेख यानी कि पीछे लिखना। नवीन परिस्थितियों में प्राप्त ज्ञान का उपयोग करना है, तो ज्ञान उपयोग यानी कि कोई भी आपके जीवन में या बच्चों के जीवन में कोई समस्या आ रही है, परिस्थिति आ रही है और उसका नवीन परिस्थितियों में प्राप्त ज्ञान को क्या बोलते हैं? ज्ञानोपयोग। ठीक है दोस्तों, तो ये थे बीस शायद क्वेश्चन नहीं है, तो आप चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और इनकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि बाद में बाद में आप आसानी से देख सकते हो। और इसी प्रकार की मैं वीडियो मैंने प्ले लिस्ट में डाल रखी है और बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सूचना तकनीकी शैक्षिक परिदृश्य से, तो आप उनको ज़रूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों को ज़रूर शेयर करें ताकि मेरे को भी मोटिवेशन मिले। इसमें थोड़ा सा क्वेश्चन कम है तो मैं इसकी पूर्ति करूँगा। ठीक है दोस्तों, तो आप इसी तरह से मेहनत करें और प्यार बनाए रखें, है ना, क्योंकि सफलता मेहनत करने, देखो भाग्य के भरोसे नहीं बैठना है जीवन में, भाग्य साथ दे या ना दे पर मेहनत तो ज़रूरी है। ज़िंदगी में कई सारे काम है पर एक बार नौकरी अवश्य लेनी है, है ना। इसी तरह से मेहनत करिए और अपनी सफलता को अवश्य प्राप्त करिए, है ना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।